हेलो दोस्तों, कैसे आप सभी लोग। तो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे अपने topic theories of acid base indicators के बारे में। तो मेनली आज हम जो अपने acid base indicators के बारे में बात करेंगे और इसके अंदर हमारी दो थ्योरीज आती हैं, एक हमारी है ostwald theory और दूसरी हमारी है quinonoid theory. तो इन दोनों को यहाँ पर इस वीडियो में अच्छे से समझने वाले हैं और साथ में जनरल मैकेनिज्म समझेंगे कि ये इंडिकेटर्स मेनली हमारे काम कैसे करते हैं। तो हमारा चल रहा था subject pharmaceutical analysis B pharmacy first semester और इसकी यूनिट सेकंड हमने स्टार्ट कर दी थी। तो यूनिट सेकंड का ये चैप्टर वन है acid base titration और इसके पहले पार्ट में हमने जो है मेनली Titration के बारे में अच्छे से बात की थी कि Titration क्या होता है, कैसे होता है और कैसे काम कैसे करता है। मतलब एक बेसिक फंडा जाना था जो आपके आने वाली यूनिट और इस पूरी यूनिट में आपके काम आएगा और साथ में acid base indicator का एक ब्रीफ इंटरव्यू जाना था। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है उसको जाके आप जरूर से चेकआउट कर सकते हो। तो अब अगर हम सिंपली बात करें अपने इंडिकेटर्स के बारे में, तो indicator का देखो मेनली हमारा सिंपल सा मतलब क्या होता है, सूचक। यानी कि अगर मैं हिंदी यहाँ वर्ड से इसका समझाऊं तो indicator का मतलब क्या होता है कि हमको इंडिकेट करता है, यानी कि हमको बताता है कि कोई भी हमारी रिएक्शन या फिर कोई भी जो हमारी प्रोसेस है वो हमारी कंप्लीट हो चुकी है, यानी कि उसका एंड पॉइंट आ चुका है। अब एंड पॉइंट से आप क्या समझ रहे हो, तो अगर मैं बिल्कुल देसी बात में बताऊँ तो मान लो कि आपको घर पर चावल बनाने, ठीक है। अब मान लो आपने क्या कि चावल के लिए आपने कुकर के अंदर चावल चढ़ाए, थोड़ा सा पानी चढ़ाया और उसका ढक्कन बंद करके रख दिया। अब वो हमारा गैस पे रखा हुआ है। अब आपको पता कैसे लगेगा कि भाई चावल बन चुके हैं हमारे, यानी कि अब हमको जो है चावल के लिए जो गैस है वो हमको बंद कर देनी है। तो उसके लिए उसमें लगी होती है हमारी सीटी, और जैसे ही चावल के केस में हमारी एक सीटी आ जाती है हम अपनी गैस को बंद कर देते हैं और हमारे लिए ये कंफर्म हो जाता है कि हमारे चावल जो है पक चुके हैं और अच्छे से बन चुके हैं। तो यहाँ पर जो हमारी सीटी थी उसने एज अ indicator वर्क किया और इसने हमको बताया कि भाई हमारे चावल बन चुके हैं। तो यहाँ पर indicator का हम सिंपल इतना मतलब समझ रहे हैं, जो हमारे किसी भी रिएक्शन में या किसी भी प्रोसेस में हमारी एंड पॉइंट, यानी कि हमको ये बताते हैं कि अब हमारी रिएक्शन या हमारी जो प्रोसेस है, यानी कि जैसे चावल पकना हो गया या कोई रिएक्शन हमारी हो रही है या जो हमारी Titration हो रही है वो हमारी कंप्लीट हो चुकी है। अब यहाँ पर दूसरा टर्म ये समझना है कि जो हमारा indicator है ना वो अलग अलग सिचुएशन के लिए या अलग अलग जगह पे अलग अलग काम करता है। अब मैं एक और इसी से कनेक्टेड एग्जांपल बताऊं तो जैसे चावल के लिए हमारे सिर्फ एक सीटी आ रही थी, लेकिन अगर मैं यहीं की जगह इसमें अगर मैं आलू रख दूं तो जब आलू हम बॉईल करते हैं कुकर के अंदर तो वहां पर एक की जगह हमारे दो सीटी, चार या मतलब वो आलूओं पर डिपेंड करती है, पर मेनली हमारे चार पाँच सीटी के करीब आती है। तो यहाँ पर हमने क्या देखा कि indicator यानी कि सीटी हमारी एक थी, लेकिन चावल के केस में वो एक लगी और आलू के केस में वो चार से पाँच लग रही है। तो यहाँ पर हमको ये समझ आ रहा है कि indicator मेनली ऐसे काम करता है कि वो अलग अलग सिचुएशन में अलग अलग मतलब हमको इंडिकेट करता है, अलग अलग मतलब हमको चीज़ें प्रोवाइड करता है। अब इसको हम थोड़ा सा अगर टेक्निकल टर्म में समझे तो देखो हम बात कर रहे थे acid base titration के बारे में। अब acid base titration में मेनली क्या होता है, हमारी जो रिएक्शन है यानी कि एसिड हमारा बेस के साथ रिएक्ट करता है और जब एसिड हमारा बेस के साथ रिएक्ट करेगा तो हमारा फॉर्म होता है साल्ट और जो हमारा एक न्यूट्रल होता है। यानी कि यहाँ पर हमको ये समझ आ रहा है, देखो एसिड हमारा जो पीएच जिनकी सात से नीचे हो, बेस हमारे जिनकी पीएच सात से ऊपर हो, और जब ये दोनों आपस में रिएक्ट कर जाते हैं तो उस टाइम पर हमारे एक न्यूट्रल यानी कि साल्ट फॉर्म हो जाता है ना तो वो एसिडिक होता है ना ही हमारा बेस होता है। तो इसीलिए जो acid base titration है इसको हम न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन भी बोलते हैं। अब ये indicator का मेनली यहाँ पर काम क्या होता है, तो देखो indicator का सिंपल सा फंडा क्या है कि जैसे मान लो ये हमारे एक indicator एग्जाम्पल के लिए बताता हूँ, और ये मान लो हमारे पास दो सॉल्यूशन है, एक हमारा एसिड है एक हमारा बेस है। अब acid base इसलिए लिए क्योंकि ये हम acid base indicator के बारे में बात कर रहे हैं। अब यहाँ पर क्या होगा कि जैसे मान लो ये एग्जाम्पल हमारा indicator है, तो जब ये हमारा एसिडिक सॉल्यूशन के अंदर होगा, यानी कि ये indicator है और ये हमारा एसिडिक सॉल्यूशन के अंदर है, तो उस टाइम पर ये indicator जो है इसका कलर हमारा अलग होगा, और जब indicator हमारे सॉल्यूशन के अंदर डिप है तो जो कलर हमारे indicator का होगा वही कलर हमारे इस पूरे सॉल्यूशन का हो जाएगा। तो यहाँ पर हमने क्या देखा कि जो हमारा indicator है उसका एसिड के अंदर डिफरेंट कलर है, लेकिन जैसे ही ये indicator हमारा बेस के अंदर आ जाता है तो बेस के अंदर इसका जो कलर है वो हमारा डिफरेंट हो जाता है। तो इससे हमको ये पहचानने में आसानी हो जाती है कि भाई कौन सा सब्सटेंस हमारा एसिड है और कौन सा सॉल्यूशन हमारा बेस है। अब एग्जाम्पल के लिए अगर मैं एच पी एस लेता हूँ, ये हमारा फिनोप्थेलिन का एग्जाम्पल है, पी एच फॉर फिनोप्थेलिन। तो जब हमारा फिनोप्थेलिन एसिड के अंदर हम लोग डालते हैं तो पूरा जो सॉल्यूशन है यानी कि फिनोप्थेलिन बेस्ड सॉल्यूशन हमारा कलरलेस हो जाता है, लेकिन जैसे ही हम इस फिनोप्थेलिन indicator को इस बेस के अंदर डालते हैं तो ये पूरा का पूरा सॉल्यूशन और जो हमारा indicator है वो हमारा पिंक कलर का हो जाता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि indicator तो हमारा सेम है जो फिनोप्थेलिन हमने लिया था, लेकिन वो हमारा एसिडिक सॉल्यूशन में अलग कलर प्रोवाइड कर रहा है और बेसिक सॉल्यूशन में हमारा अलग कलर प्रोवाइड कर रहा है। तो इससे हम किसी भी सॉल्यूशन को आइडेंटिफाई कर पाते हैं कि भाई यह जैसे ही हमारे सॉल्यूशन का कलर चेंज होगा हमको पता लग जाएगा कि indicator हमारा जो है इस तरह काम करता है। तो अब अगर हम जनरल पर्पस समझे, यानी कि indicator मेनली हमारा acid base titration में कैसे काम कर रहा था, तो देखो ये हमारा पूरा Titration का सिस्टम था कि इस तरह हमारी पूरी Titration हो रही थी। हमारा एक सॉल्यूशन इस ब्यूरेट से हमारे कॉनिकल फ्लास्क में गिर रहा था। तो इसी को समझाने के लिए मैंने यहाँ पर एक एग्जाम्पल ले लिया। तो मान लो कि जो ब्यूरेट है इसके अंदर हमारा बेस है और इसकी कंसंट्रेशन हमें नोन है, यानी कि हमको पता है कि कितनी कंसंट्रेशन में ये प्रेजेंट है सॉल्यूशन। ये हमारा कॉनिकल फ्लास्क में एक एसिड है और इसकी कंसंट्रेशन हमारे लिए अननोन है। तो हमारा Titration मेनली क्या था कि हम यहाँ पर नोन कंसंट्रेशन वाले सॉल्यूशन से अननोन कंसंट्रेशन वाले सॉल्यूशन की कंसंट्रेशन को पता लगा रहे थे। कैसे? सिंपल है। तो यहाँ पर अब होता क्या था कि जैसे हमारा बेस यहाँ पे था और ये स्टॉपर हम जैसे खोलते थे डिप डिप करके, यानी कि ड्रॉप वाइज हमारे इस कॉनिकल फ्लास्क में गिरने लगता था। और यहाँ पर अब होता क्या, देखो बहुत ही ध्यान से समझना कि यहाँ पर एसिड जब हमारा बेस के साथ रिएक्ट करता है तो हमारा साल्ट यानी कि न्यूट्रल फॉर्म कर रहा है, यानी कि एसिड हमारा बेस के इफेक्ट को कम कर दे रहा है और बेस हमारा एफेक्ट के इफेक्ट को सेम कम कर दे रहा है। और यहाँ पर एक और चीज़ आपको जानने वाली है कि जैसे मान लो ये सॉल्यूशन है, अब जब ऊपर से यहाँ पर बेस गिराएंगे तो इसके अंदर एसिड भी होगा और बेस भी होगा, यानी कि दोनों चीज़ें हमारे यहाँ पर प्रेजेंट हो गई। लेकिन जो सॉल्यूशन हमारा ज़्यादा होगा ना, पूरे सॉल्यूशन का नेचर हमारा वो हो जाएगा। यानी कि अगर मान लो ये एसिड है और ये मान लो हमारा दस एम एल है, ठीक है, अब इसके अंदर अगर मैं यहाँ पर एक एम एल बेस मिला दूँ तो इसका मतलब ये नहीं हो जाएगा कि ये सॉल्यूशन हमारा बेस हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर हमारा एसिड ज़्यादा है तो ये पूरा सॉल्यूशन हमारा एसिडिक रहेगा। अब यहीं पर अगर मान लो मैंने एक की जगह यहाँ पर ग्यारह एम एल मैंने यहाँ पर बेस मिला दिया, तो अब उस सिचुएशन में क्या हो गया कि एसिड हमारा दस एम एल है लेकिन बेस हमारा ग्यारह एम एल हो गया, यानी कि बेस हमारा ज़्यादा हो गया। तो उस कंडीशन में ये पूरा का पूरा जो सॉल्यूशन है इसका नेचर हमारा बेसिक हो जाएगा। यानी कि हम यहाँ पर ये समझ रहे हैं कि acid base के सॉल्यूशन के अंदर जो भी सबस्टांस यानी कि जो भी सॉल्यूशन हमारा ज़्यादा मात्रा में प्रेजेंट होगा वो जो हमारा पूरा सॉल्यूशन है उसका नेचर हमारा वैसा ही हो जाएगा। तो कुछ इसी चीज़ पर यानी कि इसी जो फिनोमेना है इसी पर डिपेंड होती है हमारी acid base titration और यहीं पर हमारा indicator काम करता है। तो अब क्या करते हैं हम, सबसे पहले मान लो दस एम एल हमने ये ले लिया और ब्यूरेट का सॉल्यूशन हमने यहाँ बेस का भर दिया। अब इसके अंदर हम डाल देते हैं अपना indicator. अब जैसे ही हम indicator डाल देते हैं, देखो indicator हमने यहाँ पे डाला फिनोप्थेलिन, एग्जाम्पल के लिए मान लो, तो फिनोप्थेलिन का मेनली काम मैंने आपको क्या बताया कि एसिड के अंदर वो होता है हमारा कलरलेस, यानी कि उसका कोई भी कलर नहीं होता। तो जैसे ही हम इस एसिड हमारा नीचे, तो इसके अंदर जैसे ही हम अपना indicator डाल देते हैं ये हमारा कलरलेस है, मतलब इसमें कोई भी हमें अभी कलर शो नहीं हो रहा। अब क्या होगा, धीरे धीरे यहाँ से हम बेस गिराना शुरू करेंगे, तो जब ऊपर से हमारा बेस गिरता जाएगा गिरता जाएगा ये एसिड हमारा न्यूट्रलाइज होना शुरू हो जाएगा। लेकिन अभी भी क्या होगा, जब तक हमारा इसमें से बेस 9 एम एल तक गिरा है, हमारा ये एसिड ज़्यादा है तो इसका पूरा जो नेचर है वो हमारा एसिडिक रहेगा। लेकिन जैसे ही हमारा बेस पूरा इसके बराबर यानी कि 10 एम एल गिर जाएगा, यहाँ पर क्या होगा, जो हमारा एसिड है वो हमारा बेस के साथ न्यूट्रल हो जाएगा, यानी कि अब हमारा फॉर्म हो गया साल्ट। लेकिन हमारा कलर चेंज नहीं होगा, क्योंकि कलर चेंज करने के लिए हमको क्या, देखो एसिड में हमारा कलरलेस था, तो अगर हमें इस फिनोप्थेलिन का कलर चेंज करना है तो हमें इस सबस्टांस को बेस बनाना पड़ेगा। तो अब क्या होगा, जैसे ही हमारा दस दस एम एल दोनों का सॉल्यूशन हो गया, लेकिन नेक्स्ट मोमेंट पे जैसे ही हमारा बेस अगेन और गिरेगा, तो हमारा ये मान लो दस एम एल था और जैसे ही बेस हमारा दस पॉइंट एक एम एल भी हो गया, ये जो पूरा सॉल्यूशन है इसमें बेस हमारा ज़्यादा हो जाएगा और ये एसिडिक सॉल्यूशन हमारा बेसिक में कन्वर्ट हो जाएगा। अब जैसे ही हमारा बेसिक में कन्वर्ट हो जाएगा, आपको मैंने क्या बताया था कि फिनोप्थेलिन का जो हमारा कलर है वो एसिड में होता है कलरलेस, लेकिन बेस में क्या होता है पिंक होता है। तो जैसे ही यहाँ पर बेस का सॉल्यूशन ज़्यादा हो जाएगा, ये पूरा जो नेचर है इस पूरे सॉल्यूशन का वो बेसिक हो जाएगा, और बेसिक होने की वजह से जो हमारे यहाँ पर indicator फिनोप्थेलिन था वो इस पूरे सॉल्यूशन का कलर कर देगा पिंक। और जैसे ही कलर पिंक हो जाएगा, अब हमको पता लग जाएगा कि ये जो हमारी रिएक्शन थी यानी कि acid base रिएक्शन में हम इसको न्यूट्रलाइज करा रहे थे, तो हमारे यहाँ पर पता लग जाएगा कि भाई अब हमारा जो सबस्टांस है वो न्यूट्रलाइज हो चुका है और हमारी Titration कंप्लीट हो चुकी है। अब इसी से बाद ये बता लेते हैं कि अब यहाँ पर हमारा ब्यूरेट में जो बेस था वो कितना सबस्टांस यानी कि कितने क्वांटिटी में यूज हुआ, उसी का यूज़ करके हम अपने फॉर्मूले में लगा के अपना जो आंसर है वो हमको मिल जाता है। तो इसको वैसे हमने बहुत ही डिटेल्स में अपने पार्ट वन में Cover किया था, तो अगर आपने वो नहीं देखा उसको जाके देख सकते हो। तो मेनली यहाँ पर ये पता लग गया कि indicator मेनली हमारे काम कैसे कर रहे हैं। एसिड में हमारा अलग होता है, बेस में अलग होता है, बीच में डाल देते हैं। जैसे ये सॉल्यूशन हमारा एसिड से मतलब बेसिक में कन्वर्ट हो जाता है, उसका कलर चेंज हो जाता है और हमको ये पता लग जाता है कि अब Titration हमारी कंप्लीट हो चुकी है और वहीं पर हम इसको स्टॉप कर देते हैं, इसकी रीडिंग ले लेते हैं और इसके बाद हमारा formula M one V one is equal to M two V two या N one V one is equal to N two V two में पुट कर देते हैं, जो मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में अच्छे से बताया था। तो I hope आपको Titration और मतलब acid base titration और indicator का मेनली पूरा पूरा फंडा अच्छे से समझ आ गया होगा। और जब ये हमारा कलर चेंज हो जाता है ना इसका, इसी को हम एंड पॉइंट भी मतलब बता देते हैं और इससे हमारी रिएक्शन कंप्लीट हो जाती है। तो यहाँ पर मैंने इनको डिफाइन भी किया, आप अच्छे से लिख सकते हो कि indicator मेनली हमारा एंड पॉइंट को डिटरमाइन करता है उस सॉल्यूशन का कलर चेंज करके। एग्जांपल हमारा फिनोप्थेलिन हो गया, मिथाइल रेड हो गया, मिथाइल ऑरेंज हो गया, बहुत सारे। और थ्योरीज मेनली हमारी क्या होती हैं कि ये हमारे indicator के मैकेनिज्म को बताती है कि ये जो हमारा indicator है वो काम कैसे कर रहा है। जैसे अभी मैंने यहाँ पर एक थ्योरीज का एक जनरल आपको बता दिया कि जैसे ही यहाँ पर हमारा सॉल्यूशन गिरता जाता है हमारा कलर चेंज हो जाता है और indicator इस तरह कलर चेंज करता है कि वो एसिड में अलग होता है बेस में। तो ये मैंने पूरा आपको मैकेनिज्म बता दिया।
अब यहाँ acid base indicator की डेफिनेशन वगैरह लिखी है, तो यहाँ पर मेनली देखा जाए तो acid base indicator हमारी दो तरह की थ्योरीज को यहाँ डिफाइन करते हैं। एक हमारी होती है ostwald theory और दूसरी हमारी होती है quinonoid theory. तो अब अगर हम अपनी पहली थ्योरी ostwald theory के बारे में बात करें तो देखो इन्होंने क्या सिंपल बोला कि जो हमारे इंडिकेटर्स होते हैं ना वो हमारे दो स्टेट में प्रेजेंट होते हैं, यानी कि दो फॉर्म में। एक हमारी होती है अनआयोनाइज्ड फॉर्म और एक होती है हमारी आयोनाइज्ड फॉर्म। अब अगर इस फॉर्म को मैं सिंपल आपको एक एग्जांपल यानी कि वाटर के एग्जांपल से बताऊं तो एच टू हमारे कंपाउंड है पानी वाला, ठीक है। अब इसको जब हम डिसोसिएट करते हैं तो एक हमारा एच पॉजिटिव और ओ एच नेगेटिव आयंस में टूट जाता है। अब देखो आपको सिंपल समझ आ रहा होगा कि ये हमारा क्या एक आयंस है यानी कि एच पॉजिटिव और ये हमारे एक आयंस है ओ एच नेगेटिव। इस पॉजिटिव वाले को हम कैटायन बोलते हैं और नेगेटिव वाले को हम एनायन बोलते हैं। तो यहाँ पर आपको क्या समझ रहा है, ये हमारा एक आयंस है और आयंस की वजह से इसको हम बोल देते हैं आयोनाइज्ड स्टेट। यानी कि आयोनाइज्ड स्टेट का सिंपल सा मतलब क्या है कि जब हमारे जो मॉलिक्यूल या जो हमारे एलिमेंट्स है वो हमारे आयंस की फॉर्म में प्रेजेंट होंगे तो वो हमारी हो जाएगी आयोनाइज्ड स्टेट। अब जब ये मॉलिक्यूल्स हमारे जो ये हमारे एलिमेंट्स हैं जब ये एक मॉलिक्यूल्स की फॉर्म में यानी कि जब ये हमारे सारे के सारे जुड़े होकर कंपाउंड फॉर्म कर रहे होंगे तो उसको हम बोलते थे अनआयोनाइज, यानी कि अब ये हमारे टूटे हुए नहीं है, ये हमारे कंप्लीटली बने हुए हैं। तो यहाँ पर अनआयोनाइज और आयोनाइज आपको यहाँ पर समझ आ गया होगा। तो ओसवाल्ड जी ने यही बोला सिंपल था कि जो हमारे इंडिकेटर्स होते हैं वो एक हमारे होते हैं अनआयोनाइज फॉर्म में और एक होते हैं हमारे आयोनाइज फॉर्म में। और जब वो इंडिकेटर्स हमारे अनआयोनाइज फॉर्म में प्रेजेंट होते हैं तो वो एक शो करते हैं हमारा एक डिफरेंट कलर, और जैसे ही वो आयोनाइज स्टेट में जाते हैं वहां पर शो करते हैं हमारे ये डिफरेंट कलर। और इसी से हमको पहचानने में आसानी होती है कि कौन सा सब्सटेंस हमारा एसिड है, कौन सा हमारा बेस है और कैसे हमारी जो है रिएक्शन कंप्लीट हुई। अब जो हमारे ostwald जी थे इन्होंने ये बताया कि जो हमारे इंडिकेटर्स होते हैं वो हमारे ऑर्गेनिक वीक एसिड या फिर ऑर्गेनिक वीक बेस होते हैं, यानी कि या तो वो वीक एसिडिक है या फिर वीक बेसिक है। तो एक एक करके हम ना दोनों के एग्जाम्पल समझ लेते हैं। तो इसको थोड़ा सा पेशेंस रख के और थोड़ा अच्छे से समझो, आपको सारी कहानी क्लियर हो जाएगी। तो अगर हम पहले इस सिचुएशन की बात करें जब हमारा जो indicator था वो वीक एसिड था। अब आपको बताया कि ये हमारा indicator वीक एसिड होगा तो इसका एग्जांपल हमारा क्या है, फिनोप्थेलिन है, यानी कि एच पी एच हम इसको शॉर्ट में बोल देते हैं, और ये हमारा एक वीक एसिड है। और जब हम इसको डिसोसिएट करते हैं तो ये हमारा टूटता है एच पॉजिटिव और पी एच नेगेटिव आइंस में टूटता है। अब देखो यहाँ पर हमें क्या सिचुएशन लेनी है कि जो हमारा indicator है उसका एक एसिड में कलर डिफरेंट होगा और बेस में अलग होगा। तो अब यहाँ पर मैंने क्या बात की कि जो हमारा एच पी एच है वो एक वीक एसिड है, और आपको अच्छे से बताया कि यहाँ पर हमारी रिएक्शन की बात हो रही है acid plus base is equal to neutralize, यानी कि जब हमारा क्या होगा एसिड हमारा बेस के साथ रिएक्ट करेगा। लेकिन जब ये हमारा ऑलरेडी एक वीक एसिड है तो अगर ये हमारा वीक एसिड है तो अगर हम इसको एसिड के अंदर डालेंगे, मान लो जो हमारा सॉल्यूशन एसिड था, एग्जाम्पल के लिए एच सी एल ले लो, तो इसके साथ जब हम इसको डालेंगे तो ये वीक एसिड हमारा एसिड में डिसोसिएट नहीं होगा क्योंकि ये ऑलरेडी हमारा एसिड है। अब एग्जाम्पल मान लो एच पी एच हमारा टूटता है एच पॉजिटिव और पी एच नेगेटिव आयन में, और एच सी एल हमने एग्जाम्पल के लिए एसिड ले लिया तो ये हमारा टूटता है एच पॉजिटिव और सी एल नेगेटिव आयन में। तो यहाँ पर आप क्या देख रहे हो, इसके पास भी एच पॉजिटिव है, इसके पास भी एच पॉजिटिव है, तो यहाँ पर ये कॉमन आयन इफेक्ट हो जाता है और इसकी वजह से क्या होगा कि अब ये आपस में मिलकर कोई भी रिएक्शन नहीं करेंगे, और जब ये हमारे कोई रिएक्शन नहीं करेंगे तो ये हमारे क्या होंगे, ये टूटेंगे नहीं। और अगर बाई चांस ये डिसोसिएट होते भी हमारे पार्शली तो देखो क्या होगा, यहाँ पर आप ध्यान से समझो, एच पी एच टूटा एच पॉजिटिव पी एच में, और ये भी हमारा टूटा एच पॉजिटिव सी एल में। तो ये वाला एच पॉजिटिव फिर से क्या करेगा, एच पी एच के साथ रिएक्ट करके फिर से हमारा फिनोप्थेलिन जनरेट कर देगा, जो हमारा क्या होगा, एक अनआयोनाइज्ड फॉर्म में होगा। तो यहाँ पर हमको ये समझ आया कि जो हमारा फिनोप्थेलिन है वो हमारा एसिडिक मीडियम में, यानी कि जब हमारा सॉल्यूशन एसिड होता है तो वहाँ पर अनआयोनाइज्ड फॉर्म में प्रेजेंट होता है, और अनआयोनाइज्ड फॉर्म में जब ये प्रेजेंट होगा तो उस टाइम पर ये हमारा कलर शो करता है कलरलेस। तो यहाँ पर हमारा ये फिर से प्रूफ हो गया कि फिनोप्थेलिन हमारा एसिडिक मीडियम में कलरलेस शो करता है और ये हमारा अनआयोनाइज्ड स्टेट में शो होता है। अनआयोनाइज्ड क्यों है? क्योंकि ये हमारा एसिड के अंदर डिसोसिएट नहीं होता है। लेकिन अगर हम बात करें अब बेस के बारे में, तो देखो बेस हमारा क्या है, एन ए ओ एच हमने एग्जाम्पल के लिए लिया, और जब एन ए ओ एच को हम डिसोसिएट करते हैं तो एन पॉजिटिव और ओ एच नेगेटिव हमारा आ जाता है। अब यहाँ पर हमारा ये क्या है, वीक एसिडिक है, तो ये हमारा टूटता है एच पॉजिटिव और पी एच में। तो अब अगर आप यहाँ ध्यान दे देखोगे तो ये वाला एच हमारा क्या करेगा, इस एन ओ एच के इस ओ एच के साथ हमारा रिएक्ट करने लग जाएगा, और जब ये हमारा रिएक्ट करेगा तो यहाँ पर एच पॉजिटिव बनने लगेगा, और इससे क्या होगा कि ये जो हमारा वीक एसिड वाला सॉल्यूशन था ये धीरे धीरे डिसोसिएट होकर हमारा बेस की तरफ जाने लगेगा, और यहाँ पर जो पीएच नेगेटिव था ये हमारा अलग से रह जाएगा, क्योंकि ये हमारा Na के साथ तो रिएक्ट करेगा नहीं, और जे हमारा H के साथ रिएक्ट करता है तो उसने इस OH के साथ वाटर बना लिया। तो यहाँ पर जो हमारा पीएच क्या बचेगा, अकेला बच जाएगा, और जब पीएच हमारा अकेला आयंस की फॉर्म में बचेगा तो ये हमारा हो जाएगा आयोनाइज्ड स्टेट, और ये पीएच हमारा रिस्पॉन्सिबल था पिंक कलर में, तो इसीलिए जो हमारा फिनोप्थेलिन है वो इस पीएच नेगेटिव आयंस की वजह से जो हमारा बेस है यानी कि NaOH है, इसमें क्या शो करेगा, पिंक कलर शो करेगा, और ये हमारा आयोनाइज फॉर्म है, इसीलिए इसको हम पूरे को आयोनाइज स्टेट बोल देते हैं। यानी कि यहाँ पर हमको ये समझ आया कि जो हमारा फिनोप्थेलिन है वो एसिडिक मीडियम में तो अनआयोनाइज फॉर्म में, लेकिन बेसिक मीडियम में क्या हो जाएगा, वो आयोनाइज स्टेट में हो जाएगा, क्योंकि उसका एच पॉजिटिव ने इसके साथ रिएक्शन बना लिया और पीएच नेगेटिव आयन हमारा अकेला छूट जाएगा, और ये हमारा क्या करेगा फिर इस पूरे सॉल्यूशन को पिंक कलर में कन्वर्ट कर देगा। तो यही मेनली हमारा पहला होता है कि जब हमारा सॉल्यूशन वीक एसिडिक होता है तो वो हमारा क्या होगा, आयोनाइज स्टेट से अनआयोनाइज सॉरी अनआयोनाइज से आयोनाइज में कन्वर्ट हो जाता है, और यहाँ पर जो एसिड है उसके अंदर वो अनआयोनाइज रहेगा, क्योंकि एसिड में हमारा ये ऑलरेडी वीक एसिड है तो डिसोसिएट नहीं होगा, लेकिन बेस के अंदर ये हमारा डिसोसिएट होकर आयोनाइज फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा, और वहाँ पर पीएच नेगेटिव आयन क्या करेगा, पिंक कलर को इस पूरे को कन्वर्ट कर देगा। तो यहाँ पर आप क्या समझे कि कैसे ये हमारा आ, मतलब कलरलेस और पिंक कलर में शो होता है। लेकिन अगर यही हम बात करें कि अगर हमारा जो indicator था वो अगर वीक बेस हो, अब अगर ये मान लो वीक बेस है तो इसका एग्जाम्पल हम लेते हैं एम ई ओ एच, इसको हम मिथाइल ऑरेंज बोलते हैं, और ये जो हमारा एम ई ओ एच है ये हमारा डिसोसिएट होता है एम ई पॉजिटिव और ओ एच नेगेटिव के अंदर। अब देखो ये हमारा वीक बेस है, तो अब ये हमारा वीक बेस के अंदर डिसोसिएट नहीं होगा। जैसे एग्जांपल के लिए मान लो मैं इसको इस पूरे एन ओ एच के अंदर डाल देता हूँ, तो ये हमारा टूटता है एम ई पॉजिटिव और ओ एच नेगेटिव अंदर, और बेस हमारा होता है एन ए पॉजिटिव और ओ एच नेगेटिव। तो यहाँ पर ओ एच नेगेटिव और ओ एच नेगेटिव दोनों ओ एच नेगेटिव है, तो ये आपस में रिएक्ट करके वाटर तो बनाएंगे नहीं, क्योंकि दोनों तरफ क्या है ओ एच ओ एच है, और एम ई और ये इसके साथ रिएक्ट नहीं करेगा। तो उस केस में क्या होगा कि ये हमारे आपस में डिसोसिएट नहीं हो पाता, और जब ये हमारा डिसोसिएट नहीं हो पाएगा तो ये हमारा हो जाएगा एम ई और अनआयोनाइज इसमें कौन से में, हमारा बेसिडिक मीडियम में, ठीक है। तो यहाँ जो ये हमारा मिथाइल ऑरेंज है वो हमारा बेसिडिक मीडियम में क्या है, अनआयोनाइज फॉर्म में।
अब अगर मैं इसको एसिड के साथ रिएक्ट कराता हूँ तो ये हमारा एम ई पॉजिटिव और ओ एच निगेटिव मतलब यहाँ पर डिसोसिएट हो जाता है। और यहाँ एसिड के साथ क्या है, एच सी एल, अगर एग्जांपल ले लो तो एच पॉजिटिव सी एल। अब यहाँ पर अगेन क्या होगा, ये एच हमारा क्या करेगा, इस सी एल के ओ एच के साथ रिएक्ट करके हमारा वाटर फॉर्म करने लगेगा और इससे क्या होगा, ये एम ई पॉजिटिव हमारा अलग से रह जाएगा। और जब ये एम ई पॉजिटिव रह जाएगा, क्योंकि ये एम ई पॉजिटिव है तो ये हमारा अलग से रह जाएगा, तो ये हमारा रिस्पॉन्सिबल होता है अपने रेड कलर के लिए। यानी कि जो मिथाइल ऑरेंज है मेनली वो हमारा जब अनआयोनाइज स्टेट में होगा तब वो हमारा येलो कलर का होता है, और जैसे ही हमारा आयोनाइज स्टेट में जाता है ये हो जाता है रेड कलर में। और जो मिथाइल ऑरेंज है ये हमारा वीक बेस था, तो ये हमारा बेसिक मीडियम में अनआयोनाइज रहता है, लेकिन जैसे ही इसको एसिडिक मीडियम बनता है ये हमारा आयोनाइज में कन्वर्ट हो जाता है। तो इसी तरह ये पूरे सॉल्यूशन हमारे काम करते हैं। अब अगर मैं आपको यहाँ पे अप्लाई करके दिखाऊं तो मान लो ये हमारा एसिडिक था और हमने यहाँ पर क्या डाल दिया, अपना फिनोप्थेलिन डाल दिया, तो भाई ऑब्वियसली बात है फिनोप्थेलिन हमारा एसिड के अंदर क्या होगा, डिसोसिएट नहीं होगा, तो वो हमारा अनआयोनाइज स्टेट में होता है और अनआयोनाइज की वजह से वो हमारा स्टार्टिंग में होता है कलरलेस। अब जैसे जैसे हम धीरे धीरे यहाँ से बेस डालते जाते हैं और जब एक मोमेंट पे आके बेस हमारे इसके अंदर ज़्यादा हो जाता है तो उस टाइम पर क्या होगा, हमारा सॉल्यूशन एसिड से बेस हो जाएगा। अब इसके अंदर फिनोप्थेलिन तो ऑलरेडी ऐड था, जब फिनोप्थेलिन ऐड था और सॉल्यूशन हमारा बेसिक हो गया तो फिनोप्थेलिन बेसिक के साथ क्या करेगा, हमारा डिसोसिएट हो जाएगा और एच ओ एच के साथ वाटर बना देगा और पी एच नेगेटिव हमारा आयन रह जाएगा और वो क्या करेगा, देन इस पूरे सॉल्यूशन को पिंक कलर में कन्वर्ट कर देगा। तो इस तरह हमारा पूरा indicator यहाँ पे काम करता है। तो आई होप आपको बहुत अच्छी तरह सारी की सारी कहानी समझ आ गई होगी। अब अगर आपको कोई भी डाउट्स होता है ना, एक बार आप फिर से रिवाइज कर सकते हो दोबारा वीडियो देखे, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड था लेकिन आई होप आपको सारी कहानी समझ आ गई होगी। तो ये थी हमारी पहली थ्योरी ostwald theory दो के बारे में। अब हमारी सेकंड थ्योरी आती है quinonoid theory. अब देखो quinonoid theory के अकॉर्डिंग बहुत सिंपल था, इन्होंने क्या बताया कि कोई भी जो हमारा indicator है वो दो फॉर्म में प्रेजेंट होगा, यानी कि एक हमारी होती है उसकी बेंजीनॉइड फॉर्म और एक हमारी होती है quinonoid फॉर्म। बस इतना समझो, बेंजीनॉइड फॉर्म में यहाँ पर हमारे जुड़े होते हैं ओ एच आयन और जो quinonoid फॉर्म है यहाँ पर हमारा जुड़ा होता है ओ, क्योंकि ओ हमारा डबल बॉन्ड बनता है और अगर सिंगल बॉन्ड आ जाता है तो ओ एच बन जाता है। बस इतना समझो, एक हमारे होते हैं बेंजीनॉइड, एक होते हैं quinonoid theory. अब इन्होंने क्या बोला कि कोई भी जो हमारा सबस्टांस होगा, जैसे मान लो कोई भी हमारा जो indicator है वो जब बेंजीनॉइड फॉर्म में होगा तो एक डिफरेंट कलर शो करेगा, लेकिन जैसे ही वो quinonoid फॉर्म में जाएगा वो एक अलग डिफरेंट कलर शो करेगा। तो अगेन फिर से हमारा वही काम होगा कि जैसे मान लो कोई भी हमारा सॉल्यूशन, एग्जाम्पल के मानो फिनोप्थेलिन है, तो जब हम फिनोप्थेलिन को अपने किसी एसिडिक और बेसिक मीडियम में दोनों में डालेंगे तो जब हमने क्या किया फिनोप्थेलिन को अपने एसिडिक मीडियम में डाला तो वो कलरलेस होता है। अब कलरलेस क्यों होगा, क्योंकि जैसे ही हम उसको एसिडिक मीडियम में डालते हैं वो हमारा बेंजीनॉइड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है और बेंजीनॉइड फॉर्म में यहाँ पर आप देख सकते हो डबल वन ओ है यहाँ पर, ठीक है। तो जब ये हमारा बेंजीनॉइड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है तो यहाँ पर हमारे दो आपको ओ एच के मतलब पॉइंट दिख रहे होंगे, जो यहाँ पर मैंने दिखाया था, एक यहाँ पर एक यहाँ पर। तो यहाँ पर हमको क्या समझ आ रहा है कि जैसे ही हमने मतलब फिनोप्थेलिन लिया और वो हमारा एसिडिक मीडियम में डाला तो वो बेंजीनॉइड फॉर्म में हुआ और बेंजीनॉइड फॉर्म में इसका कलर होता है हमारा कलरलेस।
लेकिन क्या होगा, धीरे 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 जैसे ही हमारा ऊपर से सॉल्यूशन आएगा और ये पूरा सॉल्यूशन हमारा बेसिक में कन्वर्ट हो जाएगा। तो indicator तो हमारा ऑलरेडी पड़ा था और सॉल्यूशन अब हमारा हो गया बेसिक। तो बेसिक के अंदर हमारा फिनोप्थेलिन क्या करता है कि अपने आप को बेंजीनॉइड से क्यूनिनॉइड फॉर्म में कन्वर्ट कर लेता है। अब जैसे ही क्यूनिनॉइड फॉर्म में ये हमारा कन्वर्ट हो जाता है, इसका जो मतलब कलर हमारा चेंज हो जाएगा, क्योंकि क्यूनिनॉइड फॉर्म में इसका कलर होता है पिंक कलर। तो हमने क्या समझा कि बस यहाँ पर क्या हो रहा है कि indicator की सिर्फ हमारा सॉल्यूशन बदल रहा है, बाकी कुछ नहीं बन रहा, और इसकी वजह से indicator का हमारा स्ट्रक्चर बदल जा रहा है। यानी कि जब वो एसिडिक में पड़ा था तो एक डिफरेंट स्ट्रक्चर था, लेकिन जैसे ही हमारा बेसिक सॉल्यूशन आया उसने यहाँ पर बेस के साथ रिएक्ट करके अपने स्ट्रक्चर को बदल दिया, और स्ट्रक्चर बदलने की वजह से उसका जो हमारा कलर चेंज हो जा रहा है, क्योंकि दोनों के दोनों स्ट्रक्चर में उस indicator का हमारा कलर डिफरेंट डिफरेंट था। तो ये हमारा सिंपल सी थ्योरी थी quinonoid theory, जिसमें एक हमारी होती है बेंज, इसको कई जगह पे जो है बेंजीनॉइड क्यूनिनॉइड नाम से भी जानते हैं। अब क्यूनिनॉइड हमारा एक फॉर्म है, बेंजीनॉइड एक फॉर्म है। तो I hope आपको ये सारी कहानी समझ आ गई होगी। अब इसका एक दो एग्जाम्पल और है, जैसे हमारा मिथाइल ऑरेंज वाला हो गया, और मिथाइल ऑरेंज हमारा क्या होता है कि ये हमारा क्यूनिनॉइड फॉर्म में प्रेजेंट होता है इसमें, और ये हमारा यहाँ पर रेड कलर शो करता है। लेकिन जैसे ये मिथाइल ऑरेंज हमारा इस वाली फॉर्म में होता है बेंजीनॉइड में, वहाँ ये येलो शो करता है, और रेड कलर हमारा एसिडिक में होता है और येलो हमारा बेसिक में होता है। तो ये हमारा पूरा का पूरा फंडा था। I hope आपको सारी कहानी समझ आ गई होगी। तो अब हम नेक्स्ट वीडियो में अपने बाकी के टॉपिक के बारे में बात करेंगे, इसके क्लासिफिकेशन, न्यूट्रलाइजेशन कर्व, इन सब के बारे में। तो अब आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताओ। बाकी अगर कोई भी डाउट्स अगर आपको अभी भी रह गया है तो आप कमेंट करके हमसे बोल सकते हो, हम ट्राई करेंगे उसको आपके लिए सॉल्व करने के लिए। बाकी इस वीडियो को लाइक करो और indicator से आप क्या समझते हो इसको डिफाइन करो आप कमेंट सेक्शन में। बाकी मैं मिलता हूँ आपसे बहुत नेक्स्ट वीडियो में, तब तक friend thank you, take care and आप सब लोग अपना अपनी फैमिलीज का ख्याल रखिएगा। बाय बाय दोस्तों, जय हिंद दोस्तों।